नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
इस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहाँ बिंदुओं 5, 1, 6 और 2, 4, 3 को मिलाने वाली रेखा ZX तल को काटती है। इस प्रश्न में आपको दो बिंदु दिए गए हैं। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली एक रेखा है जो किसी तल को ZX तल पर काट रही है। ZX तल पर काट रही है मतलब y तल पर नहीं आ रही है, है ना? तो सबसे पहला काम तो हमें ये करना होगा, इन दिए गए दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का समीकरण निकालना होगा, राइट? 5 1 6 और 2 4 3 को मिलाने वाली रेखा का समीकरण क्या होगा? आप जानते हैं कि जब हमें कोई दो बिंदु दे रखे हो तो रेखा का समीकरण आप लिखते हैं x माइनस एक्स वन, जहां पे हम कह सकते हैं ये वाले निर्देशांक x1 y1 z1 और ये वाले निर्देशांक x2 y2 z2 के रूप में लिखे जा सकते हैं। तो x माइनस एक्स वन मतलब कि 5 upon x two minus x one मतलब 2 माइनस फाइव बराबर y माइनस वाई वन मतलब 2 upon y two minus y one मतलब 4 माइनस वन बराबर z माइनस जेड वन मतलब 6 और z two minus z one मतलब 3 माइनस सिक्स। ठीक है, ये होगी उस रेखा की समीकरण जो इन दोनों बिंदुओं से होकर जाती है। इसको थोड़ा सा और सरल करके हम लिख सकते हैं, ये समीकरण बन जाएगी x minus five upon minus three बराबर y minus one upon three बराबर z minus six upon minus three. ठीक है, अब देखिए इस प्रश्न में कहा है कि ये जो रेखा है ये रेखा ZX तल को काटती है। ZX तल को काटने का मतलब ये अगर x अक्ष है, ये y अक्ष, ये z अक्ष। अगर कोई रेखा यहाँ पे zx तल पर काटेगी तो किसी जिस बिंदु पर ये काटेगी, उस बिंदु के जो निर्देशांक होंगे वो किस रूप में होंगे? वो x comma zero comma z के रूप में होंगे, क्योंकि ये zx तल पर है ना तो इसका y निर्देशांक तो जीरो हो जाएगा, ठीक है? और आपको ये वाले निर्देशांक इसके बताने हैं तो आप क्या कहेंगे? माना zx तल के बिंदु के निर्देशांक ये है तो ये जो निर्देशांक है ये इस समीकरण को संतुष्ट करेंगे, क्योंकि ये समीकरण इससे होके तो जा रही है, मतलब ये रेखा ही तो इसको काट रही है, तो ये वाला बिंदु इस रेखा को संतुष्ट करेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इन बिंदुओं को इस रेखा की समीकरण में रखेंगे। तो देखिए, इस x की जगह पर x रखेंगे तो ये तो आएगा x minus five upon minus three बराबर, इस y की जगह पर जीरो रखेंगे तो ये हो जाएगा zero minus one upon three बराबर, इस z की जगह पर हम z ही रहने देते हैं minus six upon minus three. अब हमें ये निर्देशांक जो निकालने हैं ये कैसे निकलेंगे, ये तीनों आपस में बराबर हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, एक बार तो इन दोनों की तुलना कर सकते हैं तो हमें x का मान मिल जाएगा, और एक बार इन दोनों की तुलना करेंगे तो हमें y का मान मिल जाएगा, है ना। तो पहले हम इन दोनों की तुलना करते हैं, तो यहाँ से क्या आएगा, x minus five upon minus three बराबर minus one upon three, three से थ्री कैंसिल, माइनस से minus cancel, x minus five बराबर एक, तो x का मान कितना आ गया, छह। अब इन दोनों की तुलना करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन थ्री बराबर z minus six upon minus three, minus three minus three cancel, तो ये आ जाएगा z minus six बराबर एक, तो z का मान आ जाएगा seven, six plus one seven. तो ये वाले निर्देशांक आपको क्या मिले, ये निर्देशांक होंगे x की जगह पर आएगा छह, ये जीरो ऐसा का ऐसा, और z की जगह पर सात, ठीक है। तलों x plus y plus z बराबर एक और two x plus three y plus four z बराबर पांच के प्रतिच्छेदन रेखा से होकर जाने वाले तथा तल x minus y plus z बराबर जीरो पर लंबवत तल का समीकरण ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे आपसे दो तल की बात की गई है, माना एक तल ये है और दूसरा तल ये है, ठीक है। इन दोनों तलों का जो प्रतिच्छेदन रेखा है वो ये है। इस प्रतिच्छेदन रेखा से कोई एक और तल जा रहा है, शायद ये वाला जा रहा होगा, ठीक है? इस वाले तल की समीकरण आपको ज्ञात करनी है। और क्या कहा है साथ में कि ये वाला जो तल है, ये एक अन्य तल जिसकी समीकरण x minus y plus z है, इसके लंबवत भी है। तो यहाँ पे एक तल इस प्रकार से होगा जो इसके लंबवत होगा, ठीक है? मतलब इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का कोण बन रहा होगा, ठीक? तो दो चीज़ें हैं यहाँ पे, तो दो चीज़ें हैं यहाँ पे। पहले तो इन दोनों के प्रतिच्छेदन रेखा से होकर जाने वाले समतल की समीकरण निकालनी होगी। आप जानते हैं कि अगर आपको कोई दो समीकरण दे रखी है a x plus b y plus c z बराबर d और दूसरी समीकरण दे रखी है a two x plus b two y plus c two z बराबर डी टू। इस रूप से आपको दो समीकरण दे रखी है और आपको ये वाली, ये ग्रीन वाला जो समतल है जो इन दोनों के प्रतिच्छेदन से होकर जा रहा है, इसकी समीकरण निकालनी है तो वो कैसी होगी? ये ए वन, बी वन और सी वन लिखेंगे आप। तो इसकी समीकरण आप लिखेंगे a one x plus b one y plus c one z minus d one, ये पहली समीकरण हो जाएगी, प्लस लेमडा, फिर वो दूसरी वाली समीकरण a two x plus b two y plus c two z minus d two बराबर ज़ीरो। इस तरीके से एक समतल की समीकरण मिलेगी जो समतल इन दो दिए गए समतल के प्रतिच्छेदन रेखा से होकर जाता है, ठीक है। एक तो हम ये निकालेंगे। दूसरा आपको ये पता है कि अगर दो समतल एक दूसरे के लंबवत हैं तो उसकी जो कंडीशन होती थी वो होती थी A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर ज़ीरो। तो जब हमें ये समीकरण मिल जाएगी तो इस वाली समीकरण को हम इस प्रकार, इस वाली समीकरण से इस प्रकार संबंधित करेंगे और फिर हम यहाँ से लेमडा का मान निकाल के इस दी गई समीकरण में रख देंगे। देखिए हम कैसे करेंगे इसे। तो जल्दी से आप मुझे पहली समीकरण बताइए क्या है, x plus y plus z minus one plus lambda, और दूसरी समीकरण क्या है, two x plus three y plus four z minus five बराबर ज़ीरो। इसको थोड़ा सा और हल करके लिखेंगे तो ये होगा one plus two lambda x, यहाँ पे वन था, इस टू के साथ लेमडा को गुणा किया टू लेमडा, एक्स वाले एक साथ ले लिए। अब y वालों के लिए one plus three lambda y, और अब z वाला बताइए one plus four lambda z, और constant minus one minus five lambda, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं minus one plus five lambda equals to zero. ये वाली जो समीकरण है ये उस समतल की समीकरण है जो इन दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन रेखा से होकर जा रहा है। अब हम दूसरे प्रतिबंध की बात करते हैं। यहाँ कहा है कि ये वाला जो समतल है ये इस समतल के लंबवत है।
यदि दो समतल लंबवत होते हैं तो क्या होता है? आप कहेंगे दो समतल लंबवत है, अतः a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 बराबर ज़ीरो होगा। अब a1 का मान क्या होगा? One plus two lambda into a two का मान क्या होगा? ये वाला वन। फिर प्लस b1 का मान क्या होगा? वन प्लस थ्री लैम्डा और b2 का मान क्या होगा? Minus one plus c one का मान क्या होगा? One plus four lambda c two का मान क्या होगा? वन। और ये सब किसके बराबर आएगा? ज़ीरो के। अब बस इसको हल करके लैम्डा का मान निकाल दीजिए। तो चलिए जल्दी से हल करके बताइए। ये हो जाएगा one into one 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 into minus one minus one और one into plus one plus one, ठीक है? Plus lambda, two into one two, three into minus one minus three, four into one four बराबर ज़ीरो। यहाँ से लेमडा कितना आएगा? देखिए plus one minus one cancel, ये प्लस का वन इधर जाएगा minus one, four plus two six, six minus three three, तो ये अपॉन में थ्री आएगा। तो लेमडा का मान कितना आया? माइनस वन अपॉन थ्री, है ना? और अब हमें चाहिए उस समतल की समीकरण। तो बताइए समतल की समीकरण क्या हो जाएगी? कहाँ पे लिखी थी हमने वो समीकरण? ये लिखी थी। बस ये लैम्डा का मान हम यहाँ रख देंगे और हमें समतल की समीकरण मिल जाएगी। लैम्डा का मान है माइनस वन अपॉन थ्री। तो चलिए जल्दी से आप मुझे रफ में सॉल्व कर करके इसका मान बताते रहिए। One plus two lambda, two lambda की वैल्यू है माइनस वन बाय थ्री। क्या आएगा इसको हल करके? ये हो जाएगा one minus two by three, तो three minus two one, one by three. इसको हम लिखेंगे one by three x plus, अब है वन प्लस थ्री लेमडा, तो ये हो जाएगा वन प्लस थ्री लेमडा का मान minus one by three, three से three cancel, one minus one zero, तो ये हो जाएगा जीरो वाई प्लस, अब है one plus four lambda, one plus four lambda का मान माइनस वन अपॉन थ्री, तो ये हो जाएगा one minus four upon three, तो थ्री माइनस फोर हो जाएगा माइनस वन, ये आएगा माइनस वन अपॉन थ्री। इसे हम लिखेंगे minus one upon three z. अब रह गया one plus five lambda, one plus five lambda का मान माइनस वन बाय थ्री, तो ये हो जाएगा one minus five by three, three minus five minus two, तो ये आएगा minus two by three minus minus two by three बराबर जीरो। अब इसको थोड़ा और हल कर सकते हैं। थ्री इसका एलसीएम आएगा तो ये समीकरण बनेगी x, y तो जीरो है तो इसको छोड़ देंगे, माइनस z प्लस टू बराबर जीरो।
ये इस समतल की समीकरण आएगी जो दिए गए इन दोनों समतलों के प्रतिच्छेदन रेखा से होकर जाता है और इस और दिए गए तीसरे समतल की समीकरण के लंबवत है। बिंदुओं माइनस वन, ज़ीरो, टू और थ्री, फोर, सिक्स से होकर जाने वाली रेखा का सदिश समीकरण ज्ञात कीजिए। यहाँ पे प्रश्न में मेंशन कर दिया है कि आपको जो समीकरण चाहिए वो सदिश रूप में चाहिए। तो अब हम जितनी भी कैलकुलेशन करेंगे वो सदिश समीकरण के हिसाब से करेंगे। आप जानते हैं जब हमें कोई दो बिंदु दिए गए होते हैं x1, y1 और z1, दूसरा बिंदु x2, y2, z2, इस रूप में कोई दो बिंदु दिए गए होते हैं तो हमें क्या करना होता है, पहले इनका स्थिति सदिश निकालना होता है। स्थिति सदिश वो सदिश जो कि मूल बिंदु से इन बिंदु तक जाता है। अगर इस बिंदु को हम बिंदु A बोल रहे हैं और इसको बिंदु B बोल रहे हैं तो इसका स्थिति सदिश हम स्मॉल a और इसको स्मॉल b से दिखा सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए पहले बिंदु का स्थिति सदिश क्या आएगा। पहले बिंदु के निर्देशांक है माइनस वन ज़ीरो टू, तो इसका स्थिति सदिश होगा माइनस आई ज़ीरो जे छोड़ देंगे प्लस टू के, और बिंदु बी का, और बिंदु बी के लिए स्थिति सदिश बी कितना होगा, three i plus four j plus six k. अब जब हमने ये दोनों स्थिति सदिश निकाल लिए तो हम इन दोनों बिंदुओं से होकर जाने वाली ये रेखा कैसे निकालेंगे? आपको याद होगा यहाँ पे एक सूत्र क्या पढ़ा था हमने, सदिश r बराबर सदिश a प्लस लैम्डा सदिश b माइनस सदिश a। यही वो सूत्र है जो हमें ये वाला सदिश देगा जो कि इन दोनों बिंदुओं से होकर जाता है। ठीक है, तो अब आगे क्या करना है ये तो आप समझ ही गए होंगे, बस आगे तो कैलकुलेशन रह गई है, है ना। यहाँ पे आएगा सदिश r बराबर सदिश a का मान है minus i plus two k plus lambda सदिश b माइनस सदिश a हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं या फिर यहाँ पे अलग से निकाल लेते हैं। सदिश b माइनस सदिश a क्या आएगा, सदिश b है three i plus four j plus six k minus सदिश a है minus i plus two k. इन दोनों का अंतर करना है तो i को i के साथ, j को j के साथ और k को k के साथ हल करेंगे। Three minus minus plus three plus one ये होगा फोर आई, j वाला यहाँ नहीं है तो ये होगा फोर जे और प्लस सिक्स माइनस टू तो ये होगा प्लस फोर के। ये आया b माइनस ए का मान। तो यहाँ पे आप इसको लिख सकते हैं four i plus four j plus four k. ये उस रेखा की सदिश समीकरण आई है जो कि दिए गए इन दोनों बिंदुओं से होकर जाती है। ठीक है, बिंदु वन टू थ्री से गुजरने वाली और सदिश three i plus two j minus two k के समांतर रेखा का सदिश और कार्तीय समीकरण ज्ञात कीजिए। यहाँ आप देख रहे हैं, इधर रेखा का समीकरण पूछा गया है और दोनों रूप में, सदिश रूप भी और कार्तीय रूप भी, ठीक है? आपको याद है कि जब कोई एक निर्देशांक दिए गए हो x1, y1, z1 और कोई एक सदिश दिया हो a i plus b j plus c k के रूप में तो रेखा की सदिश समीकरण क्या होती है और उसकी कार्तीय समीकरण क्या होती है? शायद आपको याद आ रहा होगा, रेखा की जो सदिश समीकरण हम लिखते हैं वो r बराबर सदिश a प्लस लेमडा b के रूप में लिखते हैं। जहाँ पे ये जो सदिश b होता है, ये दिया गया सदिश होता है और जो सदिश a होता है, ये उस बिंदु का स्थिति सदिश होता है जिस बिंदु से रेखा होकर गुजरती है। तो यहाँ पे जो बिंदु दिया है हमें वो है वन टू थ्री। तो इस हिसाब से जो हमें स्थिति सदिश a मिलेगा वो क्या होगा? I plus two j plus three k के बराबर होगा। ये उस बिंदु का स्थिति सदिश है जहाँ से वो रेखा गुजर रही है। और सदिश b क्या होगा? सदिश b हमें ये दिया गया सदिश है, वो है three i plus two j minus two k, right. अब ये दोनों मान यहाँ रखकर हमें उस रेखा की सदिश समीकरण मिल जाएगी। तो सदिश समीकरण क्या मिलेगी? सदिश r बराबर ये होगा i plus two j plus three k plus lambda three i plus two j minus two k. ये होगी उस रेखा की सदिश समीकरण जो इस दिए गए बिंदु से होकर गुजर रही है और दिए गए सदिश के समांतर है। अब हम बात करते हैं कार्तीय समीकरण की। तो आपको याद होगा रेखा की कार्तीय समीकरण x minus x one upon a बराबर y minus y one upon b बराबर z minus z one upon c के रूप में लिखी जाती है, जहां पे x1, y1, z1 वो बिंदु होते हैं जहां से रेखा गुजरती है और a b c three two और माइनस थ्री, थ्री टू और माइनस टू होंगे, ये उस सदिश के दिक अनुपात होंगे जिसके समांतर वो रेखा है। तो यहाँ पे बात आती है उसकी कार्तीय समीकरण की, तो आप रेखा की कार्तीय समीकरण किस प्रकार देंगे? रेखा की कार्तीय समीकरण आप इस रूप में देंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आप मुझे बताइए x1 का मान क्या रहेगा? X1 का मान होगा वन, y1 का मान होगा टू और z1 का मान होगा थ्री। और ए बी सी के मान भी बता दीजिए। A का मान होगा थ्री, बी का मान होगा टू और सी का मान होगा माइनस का टू। बस अब ये मान हम इस समीकरण में रख देंगे और हमें कार्तीय समीकरण मिल जाएगी।
तो रेखा की कार्तीय समीकरण होगी x minus x one मतलब वन अपॉन ए मतलब थ्री बराबर y minus Y one मतलब टू अपॉन बी मतलब टू बराबर z minus Z one मतलब थ्री अपॉन c मतलब माइनस का टू। यह आएगी उस रेखा की कार्तीय समीकरण। ठीक है? उस समतल का समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदु माइनस वन थ्री टू से गुजरता है तथा समतलों x plus two y plus three z बराबर पांच और three x plus three y plus z बराबर जीरो में से प्रत्येक पर लंब है। यहाँ पे आपको समतल का समीकरण निकालना है, ठीक है? और कंडीशन क्या क्या दी है, एक तो वो इस वाले बिंदु से गुजरना चाहिए और दूसरा इन दोनों समतल के लंबवत होना चाहिए। तो ऐसा करते हैं, सबसे पहले तो हम एक समतल की समीकरण मान लेते हैं। माना तो ये बताइए, आपको याद है एक हमने समीकरण पढ़ी थी उस समतल की जो एक दिए गए बिंदु x1 y1 z1 से होकर जाता है और एक अनुलंब रहता है n उस पर, ठीक है? तो किसी दिए गए अनुलंब के अनुदिश और किसी दिए गए बिंदुओं से होकर जाने वाले समतल की समीकरण होती थी a x minus x one plus b y minus y one plus c z minus z one बराबर जीरो। तो यहाँ पे हमें ए बी सी का मान नहीं पता, कोई बात नहीं, इसको छोड़ देंगे, इसका मान हम निकालेंगे, ठीक है? X one y one z one का मान तो पता है ना, क्योंकि ये तो वही वाले बिंदु है जहां से समतल होके जा रहा है। तो यहाँ हम ये वाली समीकरण निकाल देते हैं। तो दिए गए बिंदुओं से होकर जाने वाले समतल का समीकरण क्या हो जाएगा, ये होगा a x minus x one की जगह रखेंगे माइनस वन, तो ये हो जाएगा plus one plus b y minus y one की जगह रखेंगे three plus c z minus z one की जगह रखेंगे टू बराबर जीरो, ठीक है? इसको हम समीकरण एक कहते हैं और इसका काम अभी यहीं खत्म नहीं हुआ है। अभी एबीसी का मान निकालकर हम यहाँ पे रखेंगे, तब हमें इस समतल की प्रॉपर समीकरण मिलेगी। अब आते हैं हम दूसरे प्रतिबंध में। दूसरा प्रतिबंध ये कहा है कि ये वाली जो समीकरण होनी चाहिए समतल की, ये इन दोनों के लंबवत होनी चाहिए। आप जानते हैं कि यदि कोई दो समतल एक दूसरे के लंबवत होता है तो वो किस तो वो किस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है, A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर जीरो, ऐसा होता है। तो यहाँ पे ए वन हम यहाँ से लेंगे और ए टू यहाँ से लेंगे, ठीक है? तो इधर हमें दो समीकरण मिलेगी। अगर हम इसे समीकरण दो और इसको समीकरण तीन बोलते हैं, तो पहले एक और दो का संबंध बनाएंगे, फिर एक और तीन का संबंध बनाएंगे, क्योंकि ये कहा है कि ये वाला जो समतल है ये इन दोनों समतलों में से प्रत्येक पर लंब है। तो पहला समतल दूसरे समतल पर भी लंब है और पहला समतल तीसरे पर भी लंब है। तो क्या बनेगा संबंध, एक संबंध तो बनेगा, ये देखिए यहाँ पे x के साथ आएगा a, ये हो गया a1, a2 होगा 1 प्लस b1 मतलब कि b और b2 होगा 2 प्लस c1 होगा यहाँ से c और c2 होगा 3 बराबर 0। ठीक है, और दूसरा संबंध क्या बनेगा, a1 a2 मतलब a1 b1 c1 ये तो सेम रहेंगे, लेकिन a2 b2 c2 का मान इस वाले समीकरण से लेंगे। तो दूसरी समीकरण आएगी a into three b into three plus c into one बराबर जीरो। ठीक है, अब क्या करना है, इन दोनों समीकरणों को हल करके ए बी सी का मान निकालना है और वो इस समीकरण में रखना है। जब आप इन दोनों समीकरणों को हल करोगे तो आप मुझसे ये कहेंगे कि काजल ये समीकरण हल नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तीन वेरिएबल है, तीन चर राशियां हैं, इसके लिए हमें तीन समीकरण की जरूरत पड़ेगी। कोई बात नहीं, हम इसको वज्र गुणन विधि से करेंगे और k के रूप में इसका मान लेंगे। ये देखिए हम इसमें क्या करेंगे, यहाँ आएगा a अपॉन बराबर b अपॉन बराबर c अपॉन बराबर k। देखिए हम इसको कैसे हल करेंगे। जब आप a के लिए हल कर रहे हैं तो इसका सारणिक बनाएंगे, ये होगा टू थ्री थ्री वन। क्या किया, a के बाद क्या आया b, b का गुणांक क्या था टू, c का गुणांक था थ्री, तो टू थ्री और इधर थ्री वन, तो इसका आप सारणिक खोलोगे तो ये होगा टू माइनस नाइन। ठीक, अब b के लिए, तो b के लिए b के बाद वाला लेंगे, b के बाद आ रहा है c, तो ये हो गया थ्री वन, और फिर c के बाद वन लेंगे और फिर c के बाद a लेंगे तो वन थ्री, तो ये आएगा थ्री थ्री सा नाइन माइनस वन वन सा वन। और ऐसा ही c के लिए करेंगे तो ये होगा वन थ्री सा थ्री माइनस टू थ्री सा सिक्स। जब आप इसको हल करेंगे तो आपको a का मान मिलेगा, ये देखिए टू माइनस नाइन कितना हो जाएगा माइनस सेवन, माइनस सेवन को k से गुणा करेंगे तो a का मान होगा माइनस सेवन के, b का मान होगा नाइन माइनस वन हो जाएगा एट, एट को k से गुणा करेंगे तो ये होगा एट के, और c का मान थ्री माइनस सिक्स होगा माइनस थ्री, माइनस थ्री को k से गुणा करेंगे तो माइनस थ्री के, राइट। तो आप कहेंगे समतल की समीकरण क्या हो जाएगी, a की जगह पर हम रखेंगे minus seven k x plus one, b का मान होगा एट के, y माइनस थ्री और c का मान होगा माइनस थ्री के, z minus two बराबर ज़ीरो। इसको थोड़ा और हल कर लेंगे। अब देखिए, यहाँ पे हम k कॉमन लेके कैंसिल कर सकते हैं। जब आप यहाँ पे k को कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा minus seven x plus one plus eight y minus three minus three z minus two. K common लिया था, उसको ज़ीरो से डिवाइड करके ज़ीरो कर देंगे। और अब इस समतल की समीकरण को आप किस रूप में लिख सकते हैं? Minus seven x plus eight y minus three z बराबर minus seven into one minus seven, यहाँ पे जाके ये प्लस सेवन हो जाएगा। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये होगा minus twenty four, right hand side में लिखेंगे तो ये प्लस ट्वेंटी फोर होगा। और थ्री टू जा six, plus six right hand side में लिखेंगे तो माइनस सिक्स होगा। तो समतल की समीकरण क्या मिलेगी हमें? इसको थोड़ा और हल करके लिख सकते हैं minus seven x minus eight y minus three z बराबर seven plus twenty four plus thirty one minus six plus twenty five. इस पूरी समीकरण को हम सही तरीके से कैसे लिख सकते हैं? इसको माइनस से मल्टीप्लाई करके हम यहाँ लिख सकते हैं seven x minus eight y plus three z plus twenty five बराबर ज़ीरो। ये उस समतल की समीकरण होगी जिसके बारे में इस प्रश्न में बात हो रही थी, ठीक है।